Hello friends, welcome to universe classes. स्वागत है आपका यूनिवर्स क्लासेस में। तो कैसे आप सभी, हम उम्मीद करते हैं कि आप बढ़िया, शानदार, ज़बरदस्त होंगे। तो आइए बात करते हैं इसमें डिस्काउंट के कुछ प्रश्न की, जो कि SUPERTET, RAILWAY, LEKHPAL, UPP और सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक दुकानदार एक वस्तु पर क्रय मूल्य से तीस सॉरी बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित करता है और वस्तु को पाँच परसेंट के लाभ पर बेचता है। छूट प्रतिशत क्या होगा? इसको हम लोग इसमें कोई भी फार्मूला नहीं लगाएंगे और सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट बेस पे डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। ये दुकानदार एक वस्तु, ठीक है, क्या कर रहा है, वो बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित कर रहा है और फिर जो है पाँच परसेंट के लाभ पर इसको बेच रहा है। तो देखिए इसको यदि मान लेते हैं हम, ठीक, ये देखिए ये सीपी मान लेते हैं और यहाँ पे हमारा एमपी है यानी कि मार्क प्राइस, और ये फिर होता है एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस, ठीक है। सीपी हमेशा आप जानते हैं हंड्रेड परसेंट होता है, यानी कि सौ मान लीजिए सीपी को। मार्क प्राइस एक सौ बीस यानी कि एक सौ बीस रुपये उस पर अंकित करता है और सेलिंग उसको क्या है एक सौ पाँच यानी कि पाँच परसेंट के लाभ पर उसको बेचता है, ठीक है। अब एमपी और एसपी का अंतर कितना है, यानी कि एक सौ बीस में से एक सौ पाँच निकालेंगे तो आपके पास आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह रुपये का अंतर है, ये डिस्काउंट पर हो जाएगा, यानी कि छूट कितने परसेंट का दिया वो, तो पंद्रह गुणे सौ पर होता है और कितने पर एमपी पर दिया है, एक सौ बीस रुपये पर दिया है। इसी को निकालिए तो एक जीरो से एक जीरो, पाँच तीन पंद्रह, सॉरी तीन पच्चीस पंद्रह, तीन चौके बारह, या फिर इसको ऐसे काट देते हैं सीधे, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह आठ एक सौ बीस, एक कट जाएगा, चार दूनी आठ और चार पच्चीस एम सौ होता है, यानी कि पच्चीस बटे दो आ जाएगा, या इसको साढ़े बारह से ही एक बटे दो परसेंट का उसने छूट दिया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। एक बार और समझ लीजिए ब्रीफली। देखिए ये सी पी हो गया और एम पी हो गया और ये हो गया एस पी। सी पी हमेशा सौ होती है अपने आप में, एम पी उसने बीस परसेंट अधिक मूल्य अंकित किया है। जैसे मान लीजिए सौ रुपये का सामान था तो उसने एक सौ बीस रुपये उस पर अंकित किया है। जब भी आप माल में जाते होंगे तो ऐसे आपको मिलता है एम पी यानी कि मार्क प्राइस ऐसे ही होता है और इस पर छूट दिया जाता है तो उसमें आपको छूट बताया जाता है, लेकिन इसमें क्या किया है, बताया गया कि इसमें छूट पूछा गया कितने परसेंट का उसने छूट दिया और उस वस्तु को उसने आपको एक सौ पाँच रुपये में बेचा। ठीक, किसी मान लीजिए कोई शर्ट है, उस पर सौ रुपये का उसने कास्ट प्राइस है, उसका सौ रुपये का उसने ख़रीदा है, उस शर्ट पर उसने एम आर पी जो अंकित की है एक सौ बीस अंकित की है और उसने आपको एक सौ पाँच रुपये में दिया है, तो बताना है कि उसने आपको कितने परसेंट की छूट पर दिया है। तो एक सौ बीस और एक सौ पाँच का अंतर हो जाएगा आपका पंद्रह, पंद्रह गुणे सौ, क्योंकि परसेंट बना बदलना है, और एक सौ बीस एम पी पे उसने कैलकुलेट किया है तो बटे एक सौ बीस करेंगे, इसी को काटेंगे, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह आठ एक सौ बीस और चार दूना आठ, चार दूना आठ, चार पच्चीस बीस, पच्चीस बटे दो, यानी कि साढ़े बारह सही एक बटे दो परसेंट का उसने छूट दिया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आई होप आप इसको समझ पाएंगे।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक दुकानदार अपनी वस्तु पर कितने प्रतिशत अंकित मूल्य अंकित करे कि अंकित मूल्य पर 10% की छूट देने पर उसे 26% का लाभ है, लाभ हो। तो आइए देखते हैं इसको कैसे। सीपी मान लेते हैं 100 था, ठीक है, एमपी यानी कि मार्क प्राइस और इधर हो गया सेलिंग प्राइस, ठीक है। सीपी 100 था, एसपी कितना था, एसपी 26% का उसको लाभ हो, यानी कि 126% में वो बेचेगा, तो ये हो गया आपका सेलिंग प्राइस। अब चूंकि 10% का छूट भी दे रहा है, तो मान लीजिए उसने 100 के वस्तु को नब्बे में नब्बे रुपये अंकित किया और 126 में बेचा। अब अंतर इसमें कितने का आ रहा है, तो मार्क प्राइस इंटू नाइन्टी अपान में हंड्रेड, एमपी निकालना है, बराबर 126 में उसने बेच रहा है, इसी को काटिए 126, तो एक जीरो एक जीरो, नौ एक कम नौ, नौ एक नौ, नौ, नौ चौक तीन बचेगा छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, चौदह रुपये, सॉरी दस गुणे चौदह, ये दस गुणे चौदह करेंगे तो आएगा एक सौ चालीस। एक सौ चालीस तो उसका क्या है, सेलिंग प्राइस है, तो 140 में से आप 100 निकालेंगे तो आएगा आपके पास 40%, और ये 40% क्या है, उसका लाभ है, 40% उसका लाभ था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आपको कम मेहनत में और फिर बैठे बैठाए सफलता मिल जाए तो ये मुश्किल है, क्योंकि आजकल और इस समय कंपटीशन इतना तगड़ा है कि जब तक आप औरों से अलग, औरों से बेहतर नहीं करेंगे, आपको आपकी मंजिल नहीं मिलेगी। तो आपको कड़ी मेहनत करनी होगी अपनी प्रतिस्पर्धा से। कंपटीशन तगड़ा है तो आपको मेहनत भी तगड़ा करनी होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस क्वेश्चन की। आपको पता है कि हम कोई हवाई फायर नहीं करते हैं, कोई ट्रिक का वादा नहीं करते हैं, हम बिल्कुल कंसेप्ट में बिलीव करते हैं और कंसेप्ट बेस पे ही सॉल्व कराते हैं। आइए आज देखते हैं हम कौन सा क्वेश्चन है और इसको आप यदि सॉल्व कर लेंगे तो आप परीक्षा में इस क्वेश्चन को कभी नहीं भूल पाएंगे। आइए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। दो उम्मीदवारों के एक चुनाव में मत डाले गए, कुल वोट का 30% वोट पाने वाला उम्मीदवार 16,000 वोटों से पीछे रह गया, कुल कितने वोट डाले गए? बेसिकली ये पूछा गया है कि, तो आइए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। कुल वोट पूछा गया यानी कि 100% कुल वोट थे, उसमें से तीस परसेंट पाने वाला हार गया और 70% पाने वाला जीत गया। तो 70% जीतने वाला पाया होगा और 30% क्या होगा, हारने वाला पाया होगा। और इसमें से क्या दिया है, दोनों के बीच का अंतर कितना है, 40%। तो दोनों के बीच का अंतर जो है वो कितना दे दिया है, 16,000 दिया है। तो 40% की वैल्यू कितनी है, 40% इक्वल टू 16,000।
तो सौ परसेंट की वैल्यू हमको निकालनी, यानी टोटल मत हमको निकालनी है, तो हो जाएगी सोलह हज़ार गुणे, यहाँ लिखता हूँ मैं, सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो सौ परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, सोलह हज़ार गुणे सौ बटे चालीस। इसको जब काटेंगे तो एक जीरो से कट जाएगा एक जीरो, चार एकम चार, चार चौके सोलह, यानी कि चार सौ, चार सौ गुणे सौ। इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आपका चालीस हज़ार, यानी कि कुल चालीस हज़ार वोट डाले गए। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, सत्य है। तो हम।